Prabhas starrer film Adipurush की शूटिंग हाल ही में मुंबई के एक स्टूडियो में चल रही थी। उस दौरान करीब 200 लोगों का क्रू सेट पर मौजूद रहता था। हालांकि director Om Raut सभी कोविड गाइडलाइंस का पालन कर रहे थे। प्रोड्यूसर शूटिंग रोकने के मूड में नहीं थे, लेकिन कोरोना की दूसरी लहर ने उनके मंसूबों पर पानी फेर दिया। रिपोर्ट्स की माने तो राउत ने फिल्म से जुड़ी एक खास बात शेयर की है। उन्होंने बताया कि इस फिल्म को वो थ्री डी टेक्निक से शूट कर रहे हैं। वेल, अगर आपको याद होगा तो तानाजी में भी हमने इस तरह की तकनीक का इस्तेमाल देखा था। Om Raut का कहना है कि उससे कहीं ज्यादा आगे बढ़कर काम कर रहे हैं Adipurush के लिए। सात हजार साल पहले की पृथ्वी दिखानी है, ये विषय की मांग है, तो हमारा काम भी उस तरह से चल रहा है। संभवतः रावण दुनिया का सबसे मुश्किल किरदार है। इसके लिए मैंने सैफ को इसलिए चुना क्योंकि वो हर किरदार को पूरे पैशन के साथ करते हैं। रावण का किरदार नेगेटिव है और तानाजी में सैफ का किरदार भी नेगेटिव था, इसीलिए उन्हें यकीन था कि सैफ अली खान रावण के कैरेक्टर को बखूबी निभा सकेंगे। वेल दोस्तों, आपको बता दूं कि फिल्म की रिसर्च पर उन्नीस साल का वक्त लगा है। सात हजार साल पहले की पृथ्वी को दिखाना आसान नहीं है। हम वैसा माहौल बना नहीं पाएंगे। फिल्म को रियल लोकेशन पर भी शूट नहीं कर सकते, इसलिए कोई प्लानिंग रियल लोकेशन पर शूट करने की नहीं थी। मैं जिस तरह की स्क्रिप्ट और सीन लिखता हूं उसके लिए बहुत ज़्यादा प्लानिंग होती है। हम अपनी प्लानिंग के हिसाब से ही चल रहे हैं। इस फिल्म को पहले दिन ही हमें स्टूडियो में शूट करने वाले थे। किसी भी बदलाव के साथ हम प्लानिंग और रुख नहीं बदल सकते। हालांकि कोरोना की वजह से स्टूडियो में शूट करना भी अब मुश्किल हो गया है। वेल, Om Raut की बात तो सही है, कहाँ सात हज़ार साल पहले की कहानी को फिर से रिक्रिएट करना ये बहुत टफ है और इसके लिए बहुत प्लानिंग चाहिए। वेल, हमें बिलीव है, विश्वास है Om Raut पे। Om Raut आगे कहते हैं, मुझे हमेशा से इतिहास और mythology में बहुत इंटरेस्ट रहा है। कई बार ऐसा होता है कि कुछ कहानियाँ या किरदार पढ़ते वक्त आपको वो बहुत अच्छे लगते हैं। मैंने बचपन में नाना नानी से या बुजुर्गों से कहानियाँ सुनी हैं, उससे बहुत इम्प्रेस रहा हूँ। तो कई बार लगता है कि हमें इन बेहतरीन कहानियों को लोगों तक नए तरीके से पहुंचानी चाहिए। यही वजह है कि मुझे ऐसे विषयों पर काम करने की बहुत इच्छा रहती है। फिलहाल मैं Adipurush पर ही फोकस कर रहा हूं और जल्द ही इसे पूरा करूंगा। वेल, इस पे हमें कोई शक नहीं है क्योंकि हमने Om Raut का काम देखा है तानाजी में, तो हमें बिलीव है कि Om Raut Adipurush को भी एक नए लेवल पर लेकर आएंगे, जो कि एक अलग कहानी बनाएगी, चाहे वो बॉक्स ऑफिस हो या फिर दुनिया में। वेल, आपको क्या लगता है, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राय शेयर करें। Thank you so much.